दोस्तों नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर आपके अपने YouTube channel NAGIYA'S LEARNING ADDA पर। चलिए आज हम बात करेंगे कुछ क्वेश्चंस की मनोविज्ञान से रिलेटेड। इसका पीडीएफ मैंने आपको टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करा दिया था सुबह, और मुझे उम्मीद है कि आपने इन सभी प्रश्नों को एक बार देख लिया होगा और इनके आंसर भी आपने ढूंढ लिए होंगे। चलिए अब मैं आपको इन सभी प्रश्नों के उत्तर बताऊंगा। जैसा कि हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? पहला कथन है कि जीवन की कोई भी अभिव्यक्ति एक क्रिया है और ऐसी सभी क्रियाओं के सम्मिलित रूप को व्यवहार की संज्ञा दी जाती है। दूसरा कथन है, मानव मस्तिष्क का चेतन ही नहीं बल्कि अचेतन और अर्धचेतन रूप भी मानव व्यवहार को प्रभावित करता है। तीसरा कथन है, मनोविज्ञान में सभी जीवधारियों का अध्ययन किया जाता है। और चौथा कथन है कि उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं। तो बिल्कुल आपका आंसर रहेगा चौथा कि उपरोक्त सभी कथन जो है वो सत्य हैं। अगला क्वेश्चन है कि मनोविज्ञान की प्रकृति कैसी है? दोस्तों मनोविज्ञान की प्रकृति प्राकृतिक विज्ञान है, या इसको यथार्थ विज्ञान भी कहते हैं, या हम इसको विधायक विज्ञान भी कहते हैं, या फिर हम इसको नेचुरल साइंस भी कहते हैं, या फिर हम इसको पॉजिटिव विज्ञान भी कहते हैं, पॉजिटिव साइंस भी कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से नियामक विज्ञान किसे माना जाता है? दर्शन शास्त्र को नियामक विज्ञान माना जाता है, नियम शास्त्र को नियामक विज्ञान माना जाता है, तर्क शास्त्र को भी नियामक विज्ञान माना जाता है। इसका मतलब इन सभी को नियामक विज्ञान माना जाता है। लेकिन मनोविज्ञान को कौन सा विज्ञान माना जाता है? मनोविज्ञान को ये वाला विज्ञान मानते हैं, प्राकृतिक विज्ञान। ठीक है, उसके बाद फोर्थ क्वेश्चन आता है, निम्न में से प्राकृतिक विज्ञान यानी कि नेचुरल साइंस किसे माना जाता है? तो सीधा सा अर्थ है कि मनोविज्ञान को ही हम प्राकृतिक विज्ञान या नेचुरल साइंस मानते हैं। बाकी दर्शन शास्त्र को, नियम शास्त्र को, तर्क शास्त्र को हम नियामक विज्ञान मानते हैं। ये सारे कौन से विज्ञान हैं? ये सारे नियामक विज्ञान हैं। और नियामक और विधायक विज्ञान में मैंने आपको अर्थ बता दिया था, इन दोनों का अर्थ बता दिया था और इन दोनों में अंतर भी बता दिया था कि नियामक और विधायक विज्ञान में या नियामक और प्राकृतिक विज्ञान में क्या अंतर है, ये हम लोग पढ़ चुके हैं। अगर आपने पीछे वीडियो नहीं देखा है तो उसको देख लें एक बार। पांचवा क्वेश्चन है, पहले मनोविज्ञान को किस विषय की एक शाखा मानसिक दर्शन के अंतर्गत पढ़ा जाता था? दोस्तों पहले मनोविज्ञान को दर्शन शास्त्र विषय के तहत पढ़ा जाता था और दर्शन शास्त्र में एक टॉपिक हुआ करता था मानसिक दर्शन, वहाँ पर हम मनोविज्ञान को पढ़ते थे। तो हमारा आंसर यहाँ पर कौन सा होगा? डी हो, ई होगा, दर्शन शास्त्र। अगला क्वेश्चन है, आधुनिक काल में एक परिवर्तन हुआ और मनोविज्ञान ने धीरे धीरे अपने आप को दर्शन शास्त्र से अलग कर लिया। ये कथन किसका है? दोस्तों ये कथन रेब्रन का है। रेब्रन कई किताबों में आपको इनका नाम रायब्रन भी मिलता है, रेब्रन या रायब्रन इनका नाम है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन।
क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारा कि मनोविज्ञान के मूल तत्व, एसेंशियल ऑफ साइकोलॉजी, मनोविज्ञान के मूल तत्व यानी कि एसेंशियल्स ऑफ साइकोलॉजी नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? दोस्तों इस पुस्तक के लेखक हैं बोअर्स पिल्सबरी। बोअर्स पिल्सबरी जो हैं मनोविज्ञान के मूल तत्व यानी कि एसेंशियल्स ऑफ साइकोलॉजी नामक पुस्तक के लेखक हैं। आठवां क्वेश्चन है, मनोविज्ञान को अत्यधिक संतोषजनक रूप में मानव व्यवहार के विज्ञान के रूप में परिभाषित किया जा सकता है, ये कथन किसका है? ये क्वेश्चन नंबर हमारा एट है। ये कथन किसका है? तो ये कथन है दोस्तों फिर पिल्सबरी का। बोअर्स पिल्सबरी का ये कथन है कि मनोविज्ञान को अत्यधिक संतोषजनक रूप में मानव व्यवहार के विज्ञान के रूप में परिभाषित किया जा सकता है, ये कथन भी बोअर्स पिल्सबरी का है। हमारा नौवां क्वेश्चन है कि मनोविज्ञान एक विज्ञान है जिसका उद्देश्य सभी प्रकार से किसी प्राणी के व्यवहार का नियंत्रण करने और उसे अच्छी तरह समझने में सहायता प्रदान करता है। ये कथन किसका है? तो दोस्तों ये कथन है विलियम मैकडूगल का। ये कथन किसका है? विलियम मैकडूगल का कि मनोविज्ञान एक विज्ञान है जिसका उद्देश्य सभी प्रकार से किसी प्राणी के व्यवहार का नियंत्रण करने और उसे अच्छी तरह समझने में सहायता प्रदान करता है। कथन विलियम मैकडूगल का है। क्वेश्चन नंबर दस है हमारा कि सामाजिक मनोविज्ञान का परिचय, इंट्रोडक्शन टू सोशल साइकोलॉजी, सामाजिक मनोविज्ञान का परिचय या इंट्रोडक्शन टू सोशल साइकोलॉजी पुस्तक के लेखक कौन हैं? इस पुस्तक के लेखक हैं दोस्तों कौन? विलियम मैकडूगल। इस पुस्तक के लेखक हैं विलियम मैकडूगल और इसी पुस्तक में इन्होंने सबसे पहले व्यवहार शब्द का उल्लेख किया था। व्यवहार शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? विलियम मैकडूगल ने किया था। और इन्होंने ये पुस्तक जो लिखी थी ना, सामाजिक मनोविज्ञान का परिचय, इसी पुस्तक में इन्होंने व्यवहार शब्द का प्रयोग किया था। और ये पूछा जाए कि ये पुस्तक लिखी कब गई थी, तो ये पुस्तक 1908 में लिखी गई थी, सामाजिक मनोविज्ञान का परिचय यानी कि इंट्रोडक्शन टू सोशल साइकोलॉजी। और इस पुस्तक के लेखक कौन थे? मैकडूगल थे। ग्यारहवां क्वेश्चन है, चेतन मन हमारे संपूर्ण व्यवहार का कितने प्रतिशत होता है? तो दोस्तों चेतन मन हमारे संपूर्ण व्यवहार का एक बटे दस भाग होता है। ये बात हमें सिगमंड फ्रायड ने बताई थी, जो कि ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया नहीं सॉरी ऑस्ट्रिया, कहाँ के मनोवैज्ञानिक थे? ऑस्ट्रिया के मनोवैज्ञानिक थे और इन्होंने मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत दिया था। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि मनोविज्ञान अधिकतर जिस विधि को काम में लाता है वो विधि कौन सी है? जिस विधि को काम में लाता है वह विधि कौन सी है? मनोविज्ञान जिस विधि को अधिकतर काम में लाता है दोस्तों वो अंतर्दर्शन विधि है। कौन सी विधि है? अंतर्दर्शन विधि। और तेरहवां क्वेश्चन है, वर्तमान में मनोविज्ञान को माना जाता है। वर्तमान में मनोविज्ञान को दोस्तों व्यवहार का विज्ञान माना जाता है। क्या माना जाता है? वर्तमान में मनोविज्ञान को व्यवहार का विज्ञान माना जाता है।
और फिर हमारा फोर्टीन्थ क्वेश्चन है, मनोविज्ञान के सिद्धांत नामक पुस्तक के लेखक कौन कौन हैं? मनोविज्ञान के सिद्धांत यानी कि प्रिंसिपल ऑफ Psychology, इंग्लिश में क्या होगा ये? Principles of psychology, principle of principles of psychology यानी कि मनोविज्ञान के सिद्धांत पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो इस पुस्तक के लेखक हैं विलियम जेम्स। और विलियम जेम्स जिन्हें क्या माना जाता है? आधुनिक मनोविज्ञान का जनक, आधुनिक मनोविज्ञान का जनक, आधुनिक मनोविज्ञान का जनक विलियम जेम्स को माना जाता है। और विलियम जेम्स ने पुस्तक लिखी थी मनोविज्ञान के सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ Psychology पुस्तक के लेखक कौन हैं? विलियम जेम्स हैं। क्वेश्चन नंबर 15 की बात करते हैं। Question number 15, question number 15 है, मनोविज्ञान की रूपरेखा नामक पुस्तक किसने लिखी थी? मनोविज्ञान की रूपरेखा नामक पुस्तक लिखी थी दोस्तों किसने? मैकडूगल ने। किसने लिखी थी? मैकडूगल ने। मनोविज्ञान की रूपरेखा नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? विलियम मैकडूगल। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, मनोविज्ञान व्यवहार का शुद्ध विज्ञान है जिसमें मानव और पशु दोनों के व्यवहारों का अध्ययन किया जाता है। कथन किसका है? ये कथन जेम्स ड्रेवर का है। ये कथन किसका है? जेम्स ड्रेवर का। विलियम वुंट के शिष्य कौन थे? विलियम वुंट के शिष्य थे टिचनर। कौन थे? विलियम वुंट के शिष्य थे टिचनर। और इन्होंने विश्व की प्रथम मनोविज्ञान की प्रयोगशाला, प्रथम मनोविज्ञान की प्रयोगशाला, विश्व की पहली मनोविज्ञान की प्रयोगशाला 1879 में जर्मनी के लिपजिंग यूनिवर्सिटी में, लिपजिंग यूनिवर्सिटी में इन्होंने इस प्रयोगशाला की स्थापना की थी। वर्तमान में लिपजिंग यूनिवर्सिटी की जो ये प्रयोगशाला है, विश्वविद्यालय जो लिपजिंग यूनिवर्सिटी है, इसका नाम कार्ल मार्क्स यूनिवर्सिटी है। अठारहवां क्वेश्चन है, आजकल मनोविज्ञान का संबंध व्यवहार की वैज्ञानिक छानबीन से है, ये कथन किसका है? ये कथन है एन एल मन का। ये कथन किसका है? एन एल मन का। क्वेश्चन नंबर 19 है दोस्तों, क्या मनोविज्ञान को नेचुरल साइंस माना जाता है? हाँ, मनोविज्ञान को नेचुरल साइंस माना जाता है। मनोविज्ञान की वह आधुनिक शाखा कौन सी है जिसमें पूर्व जन्म के बारे में बात की गई है? तो दोस्तों ये परामनोविज्ञान है, इसको पैरामनोविज्ञान भी कहते हैं और ये परामनोविज्ञान है। इस तरह से मनोविज्ञान टॉपिक हमारा कंप्लीट होता है और मनोविज्ञान टॉपिक से रिलेटेड ये तमाम क्वेश्चन मैंने आपको बताए हैं। ये विभिन्न अलग अलग शिक्षक भर्ती परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्न हैं। इसी तरह अब हमारा नेक्स्ट कल से टॉपिक चालू होगा शिक्षा मनोविज्ञान, एजुकेशन साइकोलॉजी। टॉपिक थोड़ा सा लंबा होगा लेकिन सेकंड ग्रेड परीक्षा के लिए बहुत उपयोगी है। और 2011 से लेकर 2022 तक जितने भी शिक्षा मनोविज्ञान से संबंधित क्वेश्चन पूछे गए हैं वो सारे क्वेश्चन मैंने आरपीएससी की साइट से लिख लिए हैं, उनके आंसर भी वहीं से आंसर की से देख लिए हैं ताकि कोई मिस्टेक ना हो। तो लेकिन वो सारे के सारे क्वेश्चन जो 2011 से 2022 के बीच में हुए, जहां शिक्षा मनोविज्ञान से टॉपिक से जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वो सारे क्वेश्चन मैं आपको कराऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको पूरा शिक्षा मनोविज्ञान पढ़ाऊंगा। शिक्षा मनोविज्ञान का अर्थ पढ़ाऊंगा, शिक्षा मनोविज्ञान की इतिहास की बात करेंगे, शिक्षा मनोविज्ञान की विधियां की बात करेंगे, शिक्षा मनोविज्ञान का शिक्षकों के लिए क्या उपयोग है, ये सारी बातें अपने शिक्षा मनोविज्ञान पूरे टॉपिक को पढ़ेंगे। और पूरे टॉपिक को ध्यान से पढ़ने के बाद, डेली क्लास को ज्वाइन करने के बाद लास्ट में फिर आपको मैं क्वेश्चन कराऊंगा जो कि 2011 से 2022 के बीच में सिर्फ शिक्षा मनोविज्ञान टॉपिक से पूछे गए हैं वो। ऐसे फिर शिक्षा मनोविज्ञान के बाद अगला टॉपिक हमारा अधिगम रहेगा। तो प्रत्येक टॉपिक जैसे ही कंप्लीट होगा उस टॉपिक के शिक्षक भर्ती परीक्षाओं में या विभिन्न राज्यों की पात्रता परीक्षाओं में कौन-कौन से प्रश्न पूछे गए हैं उन सब का कलेक्शन मैंने तैयार किया है और फिर वो आपसे पूछा जाएगा। और जल्दी एक पुस्तक भी आने वाली है जिसमें ये सम, तमाम टॉपिक के नोट्स होंगे और शिक्षक भर्ती परीक्षा में पूछे गए प्रश्नों का भी समावेश होगा। ये पुस्तक भी जल्दी जो है मार्केट में प्रोवाइड करवा दी जाएगी। तो आप जुड़े रहिए क्लास के साथ, क्लास को एंजॉय करते रहें। वीडियो को पसंद आए दोस्तों के बीच शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। अगली क्लास में फिर मिलते हैं। नमस्कार।